हेलो बच्चो, हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि एक कोशी की जीव जो होते हैं वो केवल एक कोशी का के बने होते हैं और बहु कोशी की जीव जो होते हैं वो बहुत सारी कोशी काओं के हम अपने आसपास बहुत सारी चीजे देखते हैं जिन में कोशिकाएं होती हैं जैसे जीव जन्तु हैं, जानवर हैं, कुछ मनुष्य के अंदर भी हमारे अंदर भी बहुत सी कोशिकाएं हैं कुछ पेड़ पौधे हैं, जैसे मेरे हाथ में एक रियो की पत्ती है हम ये भी जानते हैं कि 1665 में रॉबर्ट हूप ने जब एक कौर की पतली सी परत के अंदर जब माइक्रोस्कोप में देखा तो उन्होंने बहुत सारी कोशिकाओं को देखा था, इसको उन्होंने सैल नाम दिया हम आज जिन कोशिकाओं का अवलोकन करेंगे, उसके लिए हमने ये ली है एक रियो की पत्ती, हम इस रियो की पत्ती को पहचान इस तरह कर सकते हैं, कि देखी इसके एक तरफ हमें हरे रंग का भाग दिखाई दे रहा है और दूसरी तरफ हमें जामनी रंग, आप इसे आसा कोशिकाओं मर सकती हैं, हमें जीवित कोशिकाओं को देखना है, इसलिए हम इसे पानी में रखते हैं, ताकि भे मरे ना, स्लाइड बनाने के लिए हमें जिन चीजों के आवशकता होती है, वो यहाँ पर रखी गई है, आप देखिए हमने एक कांच की स्लाइड ली है, इस यह हमारे पास भी होता है, ड्रॉपल, इससे हम पानी की बूंदे डालेंगे, इसे हम एक निडिल कहते हैं, और इस स्लाइड पर जब हम इसका काट लेंगे, तो वो सूखे ना, इसके लिए हम इसको इस कवर स्लिप की सहायता से ढग देते हैं, चलिए हम पहले स्लाइड बन इसके लिए हम इस पत्ती को इस तरह पकड़ें और तोड़ें ताकि इसका हमें पीछे से एक पत्तली सी परत मिलें, जिससे की हमें कोशिकाय आसानी से दिखाई दे, इस तरह तोड़ने से देखिए पीछे के और आपको एक पत्तली सी परत दिखाई दे लिए, इस परत को ह इस पत्ती को फिरसे तोड़कर इसकी पत्ली सी परत निकाल लें और उसे आप blade से गाटकर इस side पर ले लें कुछ इस तरह इस पत्ती को लेने के बाद फिरसे आप 19 पर पानी डालें निडल की सहयता से आप इस cover slip को slide पर गढ़ ड़ें इतना बनाने के बाद आप इसे सुक्ष्मदर्शी में इस तरह फोकस करते हैं और सुक्ष्मदर्शी के निम्द आवर्धन में आप इसे देखेंगे इस तरह हमने इसे फोकस की और इससे एड़िस करके हम इस कोशिका का अलोकन कर सकते हैं इस लाइड का ओलोकन हम फ़र रहे हैं और हम देख रहे हैं कि इसमें हमें दो प्रकार की कोशिकाइं दिखाई दे रही हैं एक कोशिका जो epidemiια करें होती है और दूसरी होती है वह होती है जिसमें कि हमें स्टोमैटास दिखाई दे रहे हमें स्टोमैटास में भी यहां थोड़ा सा इस तरह का फर्क दिखाई देगा कि कुछ स्टोमैटास जो होते हैं वो आपको खुले हुए दिखाई देंगे और कुछ स्टोमैटास जो हैं वो बंध हो सकते हैं और इन पर अपना नजर कोकुस कर सकें